हलो दोस्तों आप सभी का SSG के ग्यान में स्वागत है दोस्तों आज से हम गुरूपडी के प्रैक्रिस सेट स्टार्ट कर रहे हैं यह इसका टेस्ट नमबर वन है जिसमें जीके, जीयस और जनल अवार्नेस के मोस्ट इंपोर्टन सेलेक्टर कोईश्चन है दोस्तों इस टेस् प्रैसके में से कितने कॉइश्चन का एंस्वर करेक्ट हो पाता है चलिए moral करते हैं सेटाट करने से पहले आप से रिक्वेस्ट है कि आप यदि चैनल पे नए हैं तो चनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेश करें चलिए स्टार्ट करते हैं तो आज आपका फर्स्ट क्वेस्टन है कि निम्न लिखित में से किस रोग में रोगाडू खुले घाउस से होकर प्रवेस्ट कर जात राइसे प्रवेस्ट फääर पहुंच को सब्सक्राइब और प्रकार चैनल पहुंच जाता है इस बसकियोता सम्भावित यूनिट्ट सुद्ध सब्सक्राइब जो ऑगके DIY तॉ-वhmenन ह्ए मोई घेंS अंट भाख किर चालूरी सब्सक्राइब बेता हुए बढकर है इसानिक छोटा संभावित यूनिट अड़ु होता है चलिए नेक्स कॉरिशन के उपढ़ थे हैं आपका नेक्स कॉरिशन है कि मानो अंग में विटामिन किसमें सहायक नहीं होता है इस प्रेश्ट का राइट एणसवर इसका राइणसवर सी होगा सोरी दोस्तों इसका राइट एंसवर D होगा कार शक्ति के आपूर्ती तमानों अंग में जो विटामिन कार के शक्ति आपूर्ती में साहिक नहीं होता है चलिए नेक्स कोश्चन के उपढ़ते हैं आपका नेक्स कोश्चन है कि अमलता कम करने के लिए उप्योग की जाने वाल एलुजेल जो गोली होती है उसमें क्या होता है इसका राइट एंसवर बताइए इसका राइट एंसवर D होगा इलमूनियम हाइडाकसाइड तो जो वेरि इंपोर्टेन्ट प्रश्ण है दोस्तों के अतधिक आगात वर्धिधातु काउंसी है इस प्रशच का राइट एंसवर डी होगा सो नो अत्य दिक जो आघहात वर्धिधातु होती है वह सोना है चलिए नेक्स क्वेस्चन के बढ़ते हैं आपका नेक्स q्वेस्चन के एक मलेरिया रोधी आउसदी की तरह उप्योगी है तीज प्रस्ट का right answer बी नेक्स्ट क्यों पढ़ते हैं आपका next question है ये वह वेरी वेरी important प्रस्ट ये exam कई भाए repeated हो चुके हैं कि टीहरी बांध उत्तरांचव सरकार द्वारा किस नदी पर बनाया गया है इस परस्ट का राइट एंस्वर होगा भागी रथी भागी रथी नदी पर टीहरी बांध है चलिए नेक्स क्यों बढ़ते हैं आपका नेक्स क्कुष्टन है कि पुछतक माई प्रेसिडेंशीर के लेखक क्यों हैं इसका रइट एंस्वर हो जायτε आपका सी आरवेंकटरम रुमन घुरा माईप्डेशन एर लिखे गया है चलिए नेक्स क में पढ़ते हैं आपका next question है कि पश्यों में खुर्पा एवं मुपका बीमारी क्या कारण है इस प्रश का right answer इसका right answer ए होगा विसाडू के कारण खुर्पा एवं मुपका रोग होता है चले next question क्यों बढ़ते हैं आपका next question है कि computer का जो package page maker किस operating system से संबंदित रखता है इसका right answer इसका right answer C होगा windows चले next question क्यों बढ़ते हैं आपका next question है कि मानों शरीर का कौण से अंग पुरुदभवन को प्रदशी करता है इस प्रश का right answer इसका right answer C होगा यक कृत चले next question क्यों बढ़ते हैं आपका next question है कि राई नाइट्स नामक रोग से कौन से अंग परभावित होता है इस प्रश्च का right answer बताइए इसका right answer D होगा नाक नाक जो है राई नाइट्स नामक रोग से प्रभावित होता है नेक्स को बढ़ते हैं दोस्तों इस टेस्ट को पूरा दे क्योंकि इसमें जो है कुछ तो previous year के question है और कुछ selected question लिए गये हैं जो आपके group D exam के लिए बहुत ज्यादा यूजफूल होंगे दोस्तों आपका next question है किने जुड़वा खनीच कहा जाता है इस प्रश का right answer हो जाएगा आपका सी सीसा और जस्ता को जुड़वा खनीच के नाम से भी जाना जाता है चलिए next question क्यों बढ़ते हैं आपका next question है यह यह भी very very important question है दोस्तों कि Paris किस नदी क किनारे इस्तित है इस प्रश का right answer हो जाएगा ए सीन सीन नदी पर पेरिस इस्तित है चलिए next question क्यों बढ़ते हैं आपका next question है कि निमनली खित में से कौन से खरीव की फसल है इसका right answer बताइए इसका right answer हो जाएगा D मक्का मक्का जो है खरीव की फसल है चलिए next question क्यों रखा कहलाती है इसका राइट एंस्वर दोस्तों इसका राइट एंस्वर हो जाएगा आपका सी दस्वी से मानता रखा चलिए नेक्स क्वेश्चन क्यों पड़ते हैं आपका नेक्स क्वेश्चन है कि एक बैट मिंटल कोट की लंबाई कितनी होती है इसका राइट एंस्वर जिसका राइट एंसर C होगा 44 फूट तो जो एक बैट मिंडल कोट होता है उसकी जो लंबाई होती 44 फूट होती है चलिए नेक्स क्वेश्चन क्यों पढ़ते हैं आपका नेक्स क्वेश्चन है कि दूर दर्शन का राष्टी कारेकरम किस वर्श में आरम किया गया था इसका राइट एंसर इसका राइट एंसर होगा 1982 तो 1982 में दूर दर्शन का राष्टी कारेकरम आरम किया गया था चलिए नेक्स क्वेश्चन के उपढ़ते हैं आपका नेक्स क्वेश्चन है कि हाल ही में अंतराश्टिक क्रिकेट परिष्ट के वार्षिक पुस्तोगों के अंतरगत सर गारफिल्ड सोबस ट्रौफी किसे परदान किया गया इसका राइट एंस्वर हो जाएगा आपका सी बेन इस्टोक्स को चलिए नेक्स क्वेश्चन क्यों बढ़ते हैं आपका नेक्स क्वेश्चन है कि आँख का रंग किसमे मौझूद वरड़क पन निर्वा करता है इस प्रश्का राइट इंसर आपका हो जाएगा बी आईरिस आँख का जो रंग होता है आईरिस के मौझूद वरड़क पन निर्वा करता है चलिए नेक्स क्वेश्चन क्यों बढ़ते हैं आपका नेक्स क्वेश्चन है कि अंधेरे में देखने की आग की छमता एक वईग्यानिक वरड़क के उत्पादों के कारण होती है जिसका नाम है इस प्रश्च का राइट एंस्वर आपका हो जाएगा बी रेड़ाप सीन चलिए नेक्स क्वेश्चन क्यों बढ़ते हैं आपका नेक्स क्वेश्चन जो की वेर वेर इंपोर्टेंट प्रश्चन दोस्तों कि मानों का समान रखदाप कितना होता है इस प्रश्च का राइट एंस्वर यह होगा 120 अपान 80 mm पारा होता है चलिए नेक्स क्वेश्चन क्यों बढ़ते हैं आपका नेक्स क्वेश्चन कि पानी की छोटे छोटे बुलबुलों की गोले होने का कारण है इसका राइट एंस्वर बताएए इसका राइट एंस्वर डी होगा प्रिष्ट तनाव प्रिष्ट तनाव की कारण पानी की छोटे छोटे जो बुलबुले होते हैं वो गोले का आकाद निर्मारा करते हैं चलिए नेक्स क्वेश्चन क्यों बढ़ते हैं आपका नेक्स क्वेश्चन कि जल में कठोरता पैदा करने वाले दो धातु आयन है इस प्रश्ट का राइट एंसर हो जाएगा आपका B, कल्सियम और मेगनिसियम चलिए नेक्स कोश्चन के ओब बढ़ते हैं आपका नेक्स कोश्चन है कि किस नियम के अनुसार दिये गए रसाइनिक परदार्थों में हमेज़ वही तापमान तत्त होते हैं जो वजन से एक निश्चित अनुपात में संयुक्त होता है ति इस प्रश्ट का राइट एंसर जाएगा A, इस तिर अनुपात का नियम है जले नेक्स कोश्चन के उपढ़ते हैं आपका नेक्स कोश्चन है कि एक अच्छा अस्थान से चल कर सोनी का वेग साइकिल द्वारा 30 सेकेंड में 6 मीटर पर 30 सेकेंड हो जाता है साइकिल के तूर्ड की गढ़ना करें दोस्तो इसको आपको लगा कर बताते हैं दोस्तो जो गति का फर्स्ट नियम है कि भी स्कल्टू U प्लास 80 इसमें जो आपका प्रारंभिक वेग होता है 0 होगा यह स्कल्टू यहां से आप निकाल सकते हैं भी अपांट टी यहां से जो भी है 6 है और समय जो दिया है 30 है इसको जब कल्कुलेशन करेंगे तो आपका एंसर आएगा 0.2 मीटर पर 30 सेकेंड स्क्वाइर होगा चलिए नेक्स क्वेस्टन क्यों बढ़ते हैं आपका नेक्स क्वेस्टन 2 किलो वाट हावर किसके बराबर होता है 30 प्रश का राइट एंसर आपका होगा दोस्तों आपको याद रखना चाहिए कि 1 किलो वाट आवर बराबर होता है 3.6 गुड़े 10 पे 6 जूल होता है इसमें यह दि 2 का मल्टिप्लेकेशन करते हैं तो 2 किलो वाट आवर का निकल जाता है जिसका राइट एंसर डी होगा 7.2 गुड़े 10 पे 6 जूल होता है इसमें 2 का मल्टिप्लेकेशन आपकर लीजिएगा चलिए नेक्स क्वेस्चन के उपर आपका नेक्स क्वेस्चन है कि जब बल विस्थापित होता है तो बल द्वरा किये गए कारे को रुड़ात मा जाना जाता है इस प्रश का राइट एंसर आपका होगा इसका राइट एंसर ए होगा बल की विप्रित दिशा में होता है चलिए नेक्स क्वेस्चन के उपर आते हैं आपका नेक्स क्वेस्चन है कि उस निस्क्री गैस का नाम क्या है इसे आधुनिक आवास सारड़ी में पहरी आवर्त में रखा जाता है इस प्रश्क का राइट एंस्वर आपका क्या होगा इसका राइट एंस्वर बी होगा हिलिया चलिए नेक्स कोश्चन के उपड़ते हैं आपका नेक्स कोश्चन है कि निमनल खित में से किस शहर ने 13-14 नुमबर 2019 तक आयो जित ब्रिक्स शिकर सम्मेलन के इक रह्मे संस्क्रड की मेजबानी की है इस प्रश का राइट एंस्वर आपका हो जाएगा भी ब्रासिलिया इस प्रश का राइट एंसर पताईए इसका राइट एंसर हो जाएगा भी जस्टिस अम्रेश्वर प्रताप सिंग दोस्तों चलिए नेक्स कोश्चन के उपड़ते हैं आपका नेक्स कोश्चन है कि निमनल लिखित में से किसे राज सभा के सभापती एम वह इंक या नायडू दोरा वित पर संसदी अस्थाई समिती है तू नामित किया गया है इसका राइट एंसर आपका होगा डाक्टर मनमोहन सिंग चलिए नेक्स कोश्चन के उपड़ते हैं आपका नेक्स कोश्चन है कि उस राज जिका नाम ग्याद करें जिसके प्राचीन जल प्रडाली सुरंग बावड़ी को 2020 के लिए विश्व असमारक निगरानी सूची के रूप में चुना गया है ति इस प्रश का राइट एंसर बताईए दोस्तों इसका राइट एंसर होगा डी करनाटक चलिए नेक्स कोश्चन के उपड़ते हैं आपका नेक्स कोश्चन है कि मौला ना अबुल कलाम आजात की जयानती को किस रूप में मनाया जाता है इस प्रेश का राइट एंसर बताईए इसका राइट एंसर हो जाएगा A राश्टी सिच्छा दिवास चलिए नेक्स कोश्चन के बढ़ते हैं आपका नेक्स कोश्चन है कि एक्सिडेंटल मैजिक नामक पुस्तक के लेखक कौन है जिसमें हैरी पार्टर के नास्ट एल जीया और इस्ट्रेडल्स को चैनल किया गया है इस प्रेश का राइट एंसर बताईए आपका होगा इसका राइट एंसर हो जागा C के शोगूहा चलिए नेक्स कोश्चन के बढ़ते हैं आपका नेक्स कोश्चन है कि नुवंबर 2019 में ब्रिक्स बेपार मंतिर्यों के बैठा कहां आयोजित की गई थी इस प्रेश का राइट एंसर होगा आपका डी ब्राजील या ब्राजील में जो है चलिए नेक्स कोश्चन के बढ़ते हैं आपका नेक्स कोश्चन है कि किस क्रिकेट के नाम किस क्रिकेटर के नाम पर नई खोजी गई मकड़ी की प्रजाती के नाम रखा गया है इस प्रेश का राइट एंसर आपका होगा सी सचीन टेंडूलकर सचीन जो टेंडूलकर है उनके नाम पर नई प्रजादी के खोजी गई मकड़ी के नाम रखा गया है चलिए नेक्स क्वेश्चन क्यों बढ़ते हैं आपका नेक्स क्वेश्चन है कि किस भारती निसान बाजी ने दोहां में 14 में एशियाई सूटिंग चैंपियंशिप 2019 में पुरुसो की 10 मीटर एयर पिस्टल असपरधा में रज़त पदक जीता है ति इस प्रश का राइट एंस्वर आपका होगा C. सौरब चौधरी चलिए नेक्स क्वेश्चन क्यों बढ़ते हैं आपका नेक्स क्वेश्चन है C. प्रश का राइट एंस्वर आपका होगा C. प्रश का आपका नेक्स क्वेश्चन क्यों बढ़ते हैं आपका नेक्स क्वेश्चन है कि निम्नमे से किसे ठीटर के छेतर में उनके उत्कृष्ट योगदान के लिए Tata Literature Law Life Time Achievement Award 2019 से समानित किया गया है इस प्रश का आपका राइट एंस्वर हो जाएगा C. शांता गोखले चलिए नेक्स क्वेश्चन क्यों बढ़ते हैं आपका नेक्स क्वेश्चन है कि हाली में किसे चौदेवें यंत्रक एव महाले का परिच्छा के रूप में युक्त किया गया है इस प्रश का राइट आप बताईए एंस्वर तिसका राइट एंस्वर होगा D. ग्रीश चंद्र मुर्मू चलिए नेक्स क्वेश्चन क्यों बढ़ते हैं आपका नेक्स क्वेश्चन है कि मिस वर्ड 2019 खिताब से सम्मानित टोनी इन सिंग किस देश की है इस प्रश का राइट एंस्वर बताईए आप इसका राइट एंस्वर होगा A. जमाइका जमाइका की टोनी इन सिंग है चलिए नेक्स क्वेश्चन क्यों बढ़ते हैं आपका नेक्स क्वेश्चन और इस टेस्ट का लास्ट क्वेश्चन है कि किस देश द्वारा अरब जगत का पहला परमुर्शनियत शुरू किया गया है इस प्रश का राइट एंस्वर आपका हो जाएगा A. संयुक्त अरब अमिराद दोस्तों यहाँ पर आपके 40 प्लस मुष्ट इंपॉर्टेंट कोईश्चन कंप्लीट होते हैं आप कमेंट बाक्स में यह बताएं कि 44 मुष्ट इंपॉर्टेंट कोईश्चन में से आपके कितने इंस्वर करेक्ट हुआ और इसी तरह का डेली टेस्ट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें थैंक्स फार वाच्च